काफ़ी सारे लोगों का मुझे यहाँ पर मैसेज आ रहा है कि जो उन्होंने Planet IX के अंदर जो लैंड बाय की है, जो पिक्स उन्होंने बाय किए हैं, जो क्वांटिटी उन्होंने एक्चुअल में यहाँ पर खरीदी है, वो क्वांटिटी उन्हें उनके मार्केट प्लेस की Inventory में नहीं दिखाई दे रही है। आखिरकार इसके पीछे क्या रीज़न है और क्या वो समस्या है एग्जैक्ट कि अभी तक है हमारी जो पिक्स हैं वो ट्रेडिंग के लिए यहाँ पर फुली जो है अवेलेबल नहीं है। ये एक बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर लोगों का मुझे यहाँ पर लगातार जो है आ रहा है। ऐसे में यहाँ पर मैंने इसके ऊपर पहले भी वीडियोस बनाए हैं, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर अभी भी जो है एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन को नहीं कलेक्ट कर पा रहे हैं कि आखिरकार इसके पीछे क्या रीज़न है। यहाँ पर लोगों ने अच्छी खासी जो है जो पिक्स यहाँ पर बाय किए हैं वो यहाँ पर हमारी करंट जो Inventory है उसके अंदर नहीं दिखाई दे रहे हैं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या रीज़न है उसके पीछे और साथ ही जो है वो कब तक हमारे लिए यहाँ पर अवेलेबल होंगे। ट्रेडिंग से संबंधित आप सभी को एक वैलिड जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप ज़रूर से जो है पूरी देखें। तो यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अभी करंटली मार्केट प्लेस की Inventory के अंदर अगर आप अभी आप जाते हैं तो मेरे पास यहाँ पर थ्री हंड्रेड डबल नाइन के अराउंड जो है पिक्स अभी अवेलेबल हैं, लेकिन यहाँ पर मेरे जो पिक्स हैं वो ऑलमोस्ट जो है सिक्स हंड्रेड से भी अबव हैं। तो यहाँ पर मुझे यहाँ पर जो मेरे पिक्स अभी पूरे दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसके पीछे क्या रीज़न है उसके बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। दोस्तों 22 नवंबर के बाद यहाँ पर Planet IX ने जो है ऑफिशियली अपनी अनाउंसमेंट की थी, यानी कि अपने बीटा मोड को जो है यहाँ पर बंद करने के बाद फाइनली जो है अपनी अनाउंसमेंट की थी। उसके बाद जो है यहाँ पर उस लॉन्चिंग के बाद मार्केट प्लेस के अंदर पिक्स की मिंटिंग शुरू हो गई और यहाँ पर जनवरी आते आते यहाँ पर जो पिक्स मिंटिंग प्रोसेस था किसी टेक्निकल एरर की वजह से वो स्लो हो गया, यानी कि पर सेकंड कुछ सोलह सौ पिक्स को जो है मिंट किया जा रहा था, लेकिन उसके बाद जो है यहाँ पर वो पिक्स धीरे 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 स्लो हो गई और पिक्स मिंट होना बंद हो गई। ऐसे में यहाँ पर जो पिक्स मिंट नहीं हो रही थी उनके पीछे यहाँ पर जो है कारण थी M R C twenty chain, यानी कि मैटिक की Polygon Chain की समस्या को चलते हुए ये पिक्स यहाँ पर मिंट नहीं हो पा रहे थे। उसके बाद यहाँ पर डिस्कॉर्ड के ऊपर Planet IX ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी की थी कि हम जो है मार्कल ट्री की अनाउंसमेंट कर रहे हैं। मैंने हाईलाइट में भी मार्कल ट्री को अनाउंस किया था अपने यूट्यूब थंबनेल्स के ऊपर। अगर आपने किसी यूट्यूब थंबनेल में मेरा पढ़ा होगा कि आ, मार्कल ट्री जो है लॉन्च किया जा रहा है। तो ऐसे में अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो क्या जो है इन्फॉर्मेशन थी और क्यों जो है अभी हमारे पिक्स जो है अवेलेबल अभी मार्केट प्लेस के अंदर नहीं है, उसकी तरफ यहाँ पर ध्यान देते हैं। 300 million uh, PIX is out now, three, uh, three five million sold PIX is generated. You should see your inventory is growing every day. अब ये तब का मैसेज था जब यहाँ पर uh, मैं एग्जैक्ट अगर आपको डेट बताऊं 21 जनवरी का। इसके बाद यहाँ पर क्या इन्होंने बोला है कि as soon as the Merkle tree is ready, first 150 million PIX is tradable in the marketplace. We are testing the algorithm as we speak, plan the release it next, next week. The other 180 million PIX will be tradable when we establish all functions. The first batch We will keep you updated when the expect this happen. तो यहाँ पर क्लियरली जो है लिखा गया है कि 150 मिलियन पिक्स जो है अभी ट्रेडेबल मार्केट प्लेस के अंदर अभी आप सभी के अकाउंट्स में अवेलेबल हैं। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर किसी एक स्पेसिफिक अकाउंट के अंदर ही जो है आ, सारे पिक्स अवेलेबल हैं, यहाँ पर कुछ पिक्स जो है सभी के अकाउंट से जो है गायब हैं। तो बाकी के जो 180 मिलियन पिक्स अभी ट्रेडेबल नहीं है उनको भी जल्दी ही हमारे बैक ऑफिस के अकाउंट के अंदर भेज दिया जाएगा। इवन वो मिंट हो जाएंगे मैकल ट्री की अनाउंसमेंट या फिर इनकी फाइनल अनाउंसमेंट कब तक आने वाली है, तो मैं एंड ऑफ द मार्च से पहले यहाँ पर देख रहा हूँ। मे बी यहाँ पर मिड मार्च में हमारे पिक्स जो है हमारे लिए अवेलेबल हो जाएं। तो यहाँ पर अभी जो आप सभी के लोगों के मुझे क्वेश्चन आ रहे थे कि सर हमारे जो पिक्स हैं वो वो हमें अभी यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो उसके पीछे यही कारण है कि दे आर वर्किंग हार्ड और उनके कुछ टेक्निकल जो है चीज़ें के को लेके वो अभी काम कर रहे हैं। और जैसे ही उनके फंक्शनल्स जो है अभी सेट हो जाते हैं, प्ले टू अर्न बहुत सारे फीचर लेने वाला है और बहुत सारे फीचर अभी गेम से रिलेटेड आने वाले हैं, तो जैसे ही ये सारी चीज़ें यहाँ पर जो है ठीक हो जाती हैं उसके ठीक बाद जो है यहाँ पर आप सभी के Inventory के अंदर आपको पिक्स जो है दिखाई देने पड़ जाएंगे। अब I hope आप सभी के इन बड़े क्वेश्चन को मैं क्लियर कर पाया हूँ कि जितने भी लोग मुझे आकर पूछ रहे थे कि सर क्यों जो है हमें हमारे पिक्स जो है पूरे नहीं दिखाई दे रहे हैं। अगर आपके भी पिक्स अभी आपको नहीं दिखाई दे रहे हैं तो जाकर जो है मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि आपके भी पिक्स अभी अवेलेबल नहीं है। तो बाकी की जो पिक्स अभी आपके पास अवेलेबल हैं उनसे ट्रेड कीजिए और पैसे कमाते रहिए। और ट्रेड के बारे में भी आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा दोस्तों। जब आप अपनी बिड यहाँ पर सेट कर रहे हैं अपने अपनी लिस्टिंग की, फॉर एग्जांपल मैंने भी यहाँ पर लिस्टिंग की हुई है और ये लिस्टिंग यहाँ पर कैसे सेल आउट होगी इसके बारे में वैसे मैं एक प्रॉपर पूरा वीडियो लेके आऊँगा। तो आप अपनी your listing पे मैंने तेरह पिक्स को जो है लिस्ट किया गया है। तो यहाँ पर इनकमिंग बिड्स पर अगर आप चेक करेंगे तो करंटली यहाँ पर जितनी भी बिड आपके लैंड के ऊपर आई होगी आप उसे देख सकते हैं और आप चाहे तो यहाँ से बेचकर निकल सकते हैं। जैसे मेरा थ्री IXT अभी यहाँ पर किसी ने बिड लगाया है, तो ये इन्फॉर्मेशन के ऊपर ऑलरेडी जो है मैं एक वीडियो ला चुका हूँ, लेकिन और भी जो है आगे इसके ऊपर वीडियोस आएंगे। सो आई होप ये अपडेट्स और ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। साथ ही जो है वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर ज़रूर आ जाइए ताकि जो है आपको हर नई अपडेट वहां मिलती रहे। मिल।